Hello students, today we will learn the use of A and N. तो बच्चों आज हम A और N के use के बारे में सिखने वाले हैं, ठीक है? Look at the following uses of A and N. यहाँ पर देखो A कहाँ पर हो रहा है और N कहाँ पर हो रहा है? A kite, A dog, A bicycle, A pencil, A whale, A turban, an apple, an ink pot, an umbrella, an egg, an ox. Okay, so students, यहाँ पर क्या है, कुछ जगा पर E हो रहा है, यहाँ कुछ जगा पर N, A का मतलब जो है, N का मतलब भी हो ही है, A मतलब 1, N मतलब भी 1, A kite मतलब, A kite, ठीक है? A dog मतलब, A dog, ठीक है? N apple मतलब, A apple, so एसा क्यों होता है, कहीं कहीं पर E होता है, कहीं कहीं पर N, हमें कैसे पता चलेगा, कहां पर E होगा और कहीं पर N होगा? देखो, इसके लिए कुछ एक रूल है, Some words begin with a constant, Some words begin with a vowel, So, कुछ words constant से शुरू होते हैं, और कुछ भावल से बावल और constant क्या है? यह हम जब alphabets पढ़ रहे थे, वहाँ पर हम देखे थे, कितने alphabets होते हैं, English में? 26, and out of the 26, 5 are vowels, and the rest of 21 are consonant, ठीक है? 5 भावल होते हैं, जो बाकी बाच कोई 21, वो consonant है, तो भावल कौन कौन से है? भावल है, A, E, I, O, and U, A, E, I, O, U, यह क्या है? भावल से हैं, बच्चों, जो भी words भावल से शुरू होगा, किसे भावल से start होगा, जैसे यहाँ पर apple हो गया, apple कहां से शुरू होता है? A से, A, P, P, L, E, apple होता है, तो A क्या है? भावल है, तो उसके सामने क्या लगेगा? N लगेगा, जो word consonant से शुरू होता है, जैसे यहाँ पर kite के से सुरू होता है? के इस है? consonant, तो वहाँ पर क्या लगेगा? A लगेगा, ठीक है? भावल से शुरू होगा, तो N होगा, consonant से शुरू होगा, तो A होगा, भावल क्या-क्या है? भावल तुमारे होगे, A, E, I, O, and U, यह होगा, भावल, अगर A से सुरू होता है, E से सुरू होता है, I से सुरू होता है, O से, या फिर U से अगर सुरू होता है कहीं भी word, तो वहाँ पर N लगता है, क्या लगता है? बाकी जो बच गए बहुत सारे consonant है उनके सामने अगर उनहीं से अगर शुरू होता है कोई भी word तो वहाँ पे A लगेगा ठीक है? जैसे pencil pencil का spelling क्या है? P-E-N-C-I-L तो किसे सुरू हो रहा है? P से तो उसके सामने क्या लगेगा? ये लगेगा A pencil ठीक है? फटे हाँ पे देखो E-G-G एग ठीक है? तो किसे सुरू हो रहा है? एग E से तो उसके सामने क्या लगेगा? N-N-E-G होता है A-E-G नहीं होगा ठीक है? तो नीचे देखो दिया गया है exercise fill in the blanks with A और N कहाँ पे A लगेगा? कहाँ पे N लगेगा? तो में लगाना है जैसे कि इस इस डेख्स होर्स होर्स है तो होर्स के सामने A लगेगा या N लगेगा? होर्स किसे सुरू हो रहा है? है एच से तो ह भावल है या कंसोनेंट है? कंसोनेंट है क्योंकि सिप A, E, I, O, U ये पाँचो भावल से हैं और बाकी सब कंसोनेंट है तो यहाँ पे क्या होगा? दीस इस ए होर्स ओके? देन नेच्ट वान दीस इस डेक्स ओक्स ओक्स मतलब O, X, O, X ठीक है? O, X का स्पेलिंग क्या है? O, X किस से शुरू हो रहा है? O से एड O क्या है? भावल A, E, I, O, U ये भावल से तो O से शुरू हो रहा है तो क्या लगेगा यहाँ पे? एन दीस इस इस एन ओक्स